दोस्तों, क्या आप लोग भी अपने Facebook में जब भी date of birth change करते हो तो date of birth change नहीं होता है। कभी-कभी यहाँ पर आपको दो तीन कस्टम ऑप्शन देने लगता है या फिर date of birth change करने का ऑप्शन ही नहीं आता है। ऐसे ही दो तीन और प्रॉब्लम काफ़ी लोगों को आ रहे थे। तो इस वीडियो में आप लोगों को तीन ऐसे सिंपल ट्रिक बताने वाला हूँ जिनका यूज़ करके आप लोग बहुत ही आसानी से अपने Facebook अकाउंट में date of birth अपनी चेंज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। बस आप लोगों को इतना करना है कि date of birth change करने के लिए जो मैं तीन तरीके बता रहा हूँ, एक एक करके सबको फॉलो करना है। At the end of the video आपका गारंटीड यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व होने वाला है। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पहली ट्रिक से शुरू करता हूँ। तो पहले तो आप लोगों को यहाँ पर मैं बिल्कुल लेटेस्ट तरीका बता रहा हूँ। तो आप लोगों को पहले प्ले स्टोर पर जाकर एक बार Facebook सर्च करके Facebook को अपडेट कर लेना, क्योंकि अपडेटेड वर्जन का Facebook होगा तो आपका यहाँ पर वर्क करेगा तरीका। देखिए मैंने Facebook सर्च किया, मेरे में यहाँ पर ओपन लिख के आ रहा है। अगर ओपन लिख के आ रहा है यानी कि आपका Facebook अप टू डेट है। अगर अपडेट लिख के आ रहा है तो आप पहले आप अपडेट कीजिए, फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर आगे प्रोसेस करना है। तो पहले मैंने मैं यहाँ पर सिंपल आ रहा है तो मैं ओपन आप लोगों को करके दिखाता हूँ। ओपन करने के बाद गाइज आपके सामने देखिए आपकी Facebook प्रोफाइल ओपन हो चुकी है। अब आप लोग वो Facebook प्रोफाइल लॉग इन कर लीजिए जिस प्रोफाइल को आप लोगों को यहाँ पर उसकी date of birth change करनी है। फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर राइट साइड में थ्री लाइन्स दिख रही हैं, यहाँ पर इन पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए पूरा एक नया पेज आ चुका है। अब आप लोगों को यहाँ पर एक बटन दिख जाएगा सेटिंग का, ये वाला, इस पर आप लोग क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद गाइज आप लोग बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो कीजिए। ये फर्स्ट ट्रिक है, मैं आगे तीन ट्रिक पूरे टोटल बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ रहा है मेटा अकाउंट सेंटर का और टूल्स एंड रिसोर्सेज भी लिखा हुआ है। तो आप लोग को यहाँ पर मेटा अकाउंट रिसोर्सेज पर see more in account centre ये लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने देखिए एक नया पेज आ चुका है। अब यहाँ पर आप लोगों को नीचे पासवर्ड एंड सिक्योरिटीज के नीचे मिल रहा है पर्सनल डिटेल्स, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर मैंने प्राइवेसी पर्पज के लिए अपना मोबाइल नंबर हाइड किया हुआ है। यहाँ पर आपको अपना बर्थडे लिख के यहाँ पर लिखा हुआ है आपका बर्थडे, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए एडिट का आप लोगों को बटन मिल जाएगा। जस्ट आप लोगों को एडिट पर क्लिक करना है और एडिट पर क्लिक करके अपनी date of birth change करके सेव कर देनी है। अगर आपकी ऐसे में सेव हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम आता है जैसे वो एडिट पर क्लिक करते हैं। अब ये ट्रिक नंबर टू है, अगर ऐसे में आपकी हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो ट्रिक नंबर टू यहाँ से स्टार्ट करते हैं। एडिट पर जब हम लोग क्लिक करते हैं तो देखिए कुछ कस्टम डेट्स दिखाने लगता है और कई बार ऐसा भी होता है कि ऑप्शन ही नहीं दिखाता। तो ये ट्रिक नंबर टू आपको फॉलो करनी है। ट्रिक नंबर टू में आपको ये करना है, आपको सिंपली बैक आ जाना है और यहाँ पे जो एडिट का बटन मिल रहा है इससे बैक आ जाना है आप लोगों को। तो मैं गाइस पूरा बैक आ चुका हूँ होम पेज पर अपने यहाँ पर Facebook के। अब आप लोगों को जो करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आप लोगों को सिंपली यहाँ पर राइट साइड में थ्री लाइन्स बनी हुई है, ऊपर वहाँ पर फिर से क्लिक करना है और फिर आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग्स के बटन में अगेन क्लिक करना है। मैं बैक इसलिए आ गया था ताकि आप लोग ट्रिक नंबर टू को स्टार्टिंग से फॉलो करें। अब यहाँ पर आप लोगों को गाइस क्या है कि ये कस्टम डेट्स जो मैंने आपको दिखाई थी अभी थोड़ा टाइम पहले, वो इसलिए आने लगते हैं क्योंकि आपका अकाउंट यहाँ पर Instagram और Facebook दोनों लिंक रहते हैं, इसकी वजह से वो दोनों की एक साथ चेंज करने की परमिशन नहीं देता है आपको। तो आप लोगों को पहले तो यहाँ पर ये अकाउंट सेंटर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है see more in account centre.
यहाँ पर क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पर प्रोफाइल्स पर क्लिक करके देख लेना, आपका Instagram तो लिंक नहीं है कहीं आपके Facebook के साथ। देखिए यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो मेरा सिर्फ Facebook दिख रहा है, Instagram यहाँ पर लिंक नहीं है, ऐड अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। अगर आप लोगों को यहाँ पर आ रहा है Instagram का ऑप्शन तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है कैसे आप लोग Instagram को अलग कर सकते हैं Facebook से बहुत ही आसानी से, तो आप उस वीडियो को देख के इन्हें अलग कर लीजिएगा। फिर उसके बाद आप date of birth change करेंगे तो आपका चेंज हो जाएगा। और अगर आप लोगों की मैं यहाँ पर ये यहाँ पर इस ऑप्शन पर भी Instagram ऐड नहीं है और फिर भी आपके में date of birth change नहीं हो रहा, तो आपके लिए ट्रिक नंबर थ्री है। जो ट्रिक नंबर थ्री है उस पर आप लोगों को क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। आपको बैक आ जाना पूरा। यहाँ पर मैं Facebook के होम पेज पर आ गया हूँ। अब ट्रिक नंबर थ्री को आपको यहाँ से फॉलो करना है। यहाँ से आप लोगों को सिंपली ऑप्शन मिल जाएगा राइट साइड में थ्री लाइन्स का ऊपर, ये मैं सर्कल की हेल्प से आपको दिखा रहा हूँ, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अगेन सेटिंग्स पर क्लिक करना है इस बटन पर, और फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर एक नया पेज आ गया। अब अकाउंट सेंटर पर जैसे हमने पहले किया था, यहाँ पर see more in account centre इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर आपने Facebook तो अपना हमारा Instagram और Facebook तो अलग कर दिया जो मैं ट्रिक नंबर टू पे बताया था। अब थ्री पर आप लोगों को यहाँ पर personal security, password and security के नीचे पर्सनल डिटेल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे आप लोगों को यहाँ पर बर्थडे का जो ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। और फिर उसके बाद आप लोगों को इसे एडिट पर क्लिक करना है, आपको एक बटन मिल जाएगा एडिट का। और फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ये कुछ कस्टम डेट्स दिख रहे हैं, तो आप लोगों को कॉन्टैक्ट अस ये बटन दिख रहा है ब्लू कलर का, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा लोडिंग लेने के बाद आपके सामने ये पेज आ जाएगा। अगर आपके में ये कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन नहीं आया तो थोड़ी देर रुके, मैं अभी उसका भी सोल्यूशन आपको बताता हूँ। अभी आप लोगों को जिनके में ये आ रहा है ऑप्शन, उन्हें यहाँ से अपनी date of birth चूज कर लेनी है और अपनी आईडी, कोई भी आधार कार्ड या पैन कार्ड यहाँ पर अटैच कर दें। यहाँ चूज फाइल है, उसकी फोटो आपके मोबाइल में अगर रखी हो तो आपको फ्रंट साइज के साइड से चूज करके डाल देनी है और सबमिट सेंड पर क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पर दो से तीन दिन के अंदर अपडेट हो जाएगा अपने आप date of birth. ये आप लोगों के तरीके है। अगर आप लोगों को यहाँ पर ये ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है, जैसे यहाँ पर एडिट पर जाते हैं और ये ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है, ये कस्टम ऑप्शंस, तो आप लोगों को ये करना है कि आप लोग यहाँ पर जब आते हैं तो आपको यहाँ पर आइडेंटिटी कंफर्मेशन का एक बटन मिल जाता है इसी के नीचे, इस पर क्लिक कर दीजिए आप। और यहाँ पर कंफर्म आइडेंटिटी पर क्लिक करके आप लोगों को अपनी यहाँ पर पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड कोई भी आइडेंटिटी का सर्टिफिकेट अपलोड कर देना होता है। मैं यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा Facebook अकाउंट बिल्कुल सही है date of birth के साथ। तो आप लोग कुछ इस तरह से ये तीन ट्रिक्स का यूज़ करके अपनी Facebook में बहुत ही आसानी से आइडेंटिटी प्रूफ डालकर अपनी date of birth को चेंज कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने से सबसे वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।